Hello friends, Mona zaika में आप सभी का स्वागत है। इस तरीके से आलू चना की सब्ज़ी बनाएँगे तो आपका ग्रेवी बहुत गाढ़ा होगा, सबको पसंद आएगा। बहुत लोगों को होता है आलू चना की सब्ज़ी ग्रेवी गाढ़ा नहीं होता है तो उनको परेशानी होती है बनाने में। इसके लिए सौ ग्राम चना भिगोया हुआ, दो मीडियम साइज़ प्याज, तीन मीडियम साइज़ टमाटर सबको कट कर लिया, दो मीडियम साइज़ उबला हुआ आलू है, ये एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसको अच्छे से हम घोल लेंगे। घोल के इसको एक घंटा के लिए साइड में रख देंगे ताकि मसाला जितना अच्छा से फूलेगा उतना आपका ग्रेवी गाढ़ा होगा, बहुत टेस्टी बनेगा। और लास्ट में मैं इसका जो मेन इंग्रेडिएंट्स है जिससे गाढ़ा होगा ग्रेवी उसको मैं डालूँगी। तो आप लोग वीडियो बीच में ना छोड़े, पूरा देखें, तभी समझ में आएगा कि सब्जी इतना अच्छा कैसे बना है। इसके लिए सरसों का तेल है दो चम्मच, एक मिर्चा है, थोड़ा सा मेथी है, तड़का दे दिए बस। इसके बाद प्याज को हम ब्राउन भून लेंगे। तो इसको अच्छे से गोल गोल देखिए, एकदम सिंपल तरीका है, इसको कोई भी लेडीज जेंट्स कोई भी बना सकता है, बच्चा कोई भी बना सकता है। थोड़ा सा इसमें हम डालें हींग पाउडर और इसमें चना डाल देंगे। फिर इसको दो से तीन मिनट अच्छे से हम इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इस स्टेज पे थोड़ा सा अदरक का लहसुन का पेस्ट डालेंगे, इससे इसका बहुत अच्छा चना का फ्लेवर हो जाएगा। अदरक लहसुन डालने से चना का फ्लेवर बहुत टेस्टी होता है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान दें। और इसके बाद घोरा हुआ मसाला जो हम घोल बनाए थे उसको डाल देंगे, फिर टमाटर डाल देंगे और फिर इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे जिसका मात्रा है एक चम्मच। इसको दो से तीन मिनट लगातार ऐसे ही चलाएंगे, ये आप लोग देख सकते हैं। फिर इसको ढक देंगे। ढकने के बाद मीडियम फ्लेम पर चार मिनट इसको पकाएंगे। तो ये आप लोग देख सकते हैं तेल ऊपर हो गया है, मसाला अच्छे से भुनने वाला है, आधा से अधिक मसाला भुन गया है। आप लोग मेरे प्रोसेस से सब्जी बनाइए, आप लोग के घर में कभी सब्जी ख़राब नहीं होगा, आप बहुत टेस्टी बनेगा। और जो उबला हुआ आलू है तो इसका ध्यान दें, कभी भी कट करके ना डालें, हाथ से मैश करके डालें, उससे क्या होगा कि आपका सब्जी बहुत टेस्टी बनेगा। तो इसको ऐसे ही देखिए चलाते रहेंगे। इस स्टेज पर हम एक चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ, इससे बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। और एक चम्मच इसमें हम मेथी कस्तूरी है वो डाल रही हूँ। ये मेन इंग्रेडिएंट्स है चावल का आटा एक बड़ा चम्मच। इससे क्या होगा, ग्रेवी बहुत गाढ़ा होगा, टेस्टी भी होगा। इसको दो से तीन मिनट ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। आप लोग को समझने की ज़रूरत नहीं है, स्क्रीन पर एक एक चीज़ मैं इसीलिए लिख दी हूँ ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया भुन के हो गया। इस स्टेज पे हम इसमें पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए। ग्रेवी आप लोग जैसा कर सकते हैं, कम ज़्यादा। तो मैं तीन सौ ग्राम पानी डाल रही हूँ, एक कटोरी। इसको अच्छे से हम खौला लेंगे। तो इसको हम ऐसे ही चला के ढक देंगे। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। फिर ढक के दो से तीन मिनट इसको पकाएंगे। तो लीजिए सुपर टेस्टी आपकी आलू चना की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो आप लोग भी बनाइए और ज़रूर कमेंट में लिखिए कि कैसा बना है। अब वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारा मनोबल और बढ़े और मुझे अच्छा लगे। रिस्पॉन्स अच्छा आता है ना तो मेहनत करने में और मज़ा आता है। तो देखिए कितना बढ़िया बन के आया है। इसीलिए मैं आप लोग एक एक रेसिपी देखा करिए और कमेंट में लिखिए कि रेसिपी कैसा बना है। धन्यवाद।